हेलो गाइस, RACEVA ACADEMY पे आप लोगों का तहे दिल से स्वागत है। इलेक्ट्रिकल फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट जितने भी हैं उन लोगों की क्लासेज स्टार्ट हमने कर दिया है। ऑलरेडी दो लेक्चर आपको पढ़ा हुआ है, आप लोग उसको देखिए। देखिए जितने भी हम क्लासेज आपके लेंगे, मैंने बोला है आपसे इसमें नोट्स भी प्रोवाइड कराएँगे, तो आप लोग नोट्स देखिए मैं जो पढ़ा रहा हूँ उसको बनाते हुए रहिएगा और साथ-साथ आप लोगों को उसका नोट्स भी मिल जाएगा, ठीक। लेकिन हाँ, ये मत इंतजार करना बाबू कि जो सर पढ़ाएँगे नोट्स देंगे मैं उसी से पढ़ूँगा, नहीं। देखो मैं चाहता हूं कि आप लोग जो पढ़ाई कर रहे हो ना, ऐसे पढ़ाई करो कि उससे कुछ नॉलेज हो, केवल रट्टा मार के एग्जाम में पास मत हो, नॉलेज भी लो। मैं तुम लोगों को पूरा टाइम दे रहा हूँ। आप लोग कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हैं, अगर जहां ना समझ में आए उसको जरूर पूछा कीजिए। बाबू हम पढ़ाए हैं ना तो गधों को भी समझा देते हैं, तुम तो इंसान हो, थोड़ा ढंग से पढ़ो। जो दिमाग में जैसे भी इलेक्ट्रिकल से संबंधित क्वेश्चन आए ना तुरंत यहाँ पूछा करो, ठीक है। चलते हैं। पहले तो आपको हम ये बता देना चाहते हैं कि अभी तक मैंने आपको क्या-क्या पढ़ाया हुआ है। जितने भी इलेक्ट्रिकल फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं, मैं क्या पढ़ा रहा हूं एक बार और भी मैं आपको याद दिला दूं। हम आपको पढ़ा रहे हैं बी डबल ई, अभी मैंने इसको स्टार्ट किया हुआ है, इलेक्ट्रिकल फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट के लिए है। अदर ब्रांच में भी जो बी एम डबल ई पढ़ते हैं उनके लिए भी है। अदर ब्रांच में जितने भी इलेक्ट्रिकल के टर्म्स आते हैं उन सब के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। मैं सबको कवर करता रहूंगा। देखिए इसका पूरा नाम क्या होता है, बी डबल ई का पूरा नाम होता है basic electrical engineering. इसका मतलब ये हुआ कि आपको इलेक्ट्रिकल के बेसिक जितने भी हैं इसमें पढ़ाया जाएगा। तो मैंने अभी तक आपको क्या-क्या पढ़ा दिया है, आइए उसको चलते हैं, टाइम को लॉस न करते हुए मैंने आपको क्या-क्या पढ़ा दिया। चलिए पहले दिन आपको मैंने पढ़ाया था चार्ज क्या होता है। देखिए मैंने जो पढ़ा दिया है उसको एक बार मैं डिनोट कर देता हूं। मैंने आपको पढ़ाया था चार्ज के बारे में, ये आपको पढ़ा दिए हैं चार्ज क्या होता है, चार्ज की यूनिट क्या होती है भाई, चार्ज की यूनिट कूलम्ब होती है, चार्ज बनते कैसे हैं इसके बारे में भी मैंने आपको बता रखा था। चार्ज कैसे बनते हैं आपको याद होगा, चार्ज कैसे बनाए थे हम, इलेक्ट्रॉन को उसमें से या तो हम निकाले थे या फिर उसको दिए थे, गिव किए थे, वहां से चार्ज बना हुआ था। कैसे one Q two Q three Q बनता है मैंने आपको पहले से उसको बता रखा है, ठीक है। चार्ज, चार्ज के बाद जस्ट मैंने आपको बताया था करंट, धारा क्या होती है। फिर मैंने आपको करंट बताया था, धारा क्या होती है, इसके बारे में भी चर्चा किया जा चुका है, ठीक है। धारा कैसे फ्लो होती है, क्यों फ्लो होती है, क्यों जो धारा होती है इलेक्ट्रॉन के अपोजिट फ्लो होती है या धारा जो है क्यों पॉजिटिव टू नेगेटिव फ्लो होती है, मैंने सब कुछ डिस्कस आपको पहले कर चुके हैं। फिर मैंने इसके बाद बताया था कि रेजिस्टेंस क्या होता है, रेजिस्टेंस क्या होता है, ठीक है, रेजिस्टेंस प्रतिरोध क्या होता है इसके बारे में भी चर्चा कर चुके हैं। इसके फार्मूले को भी मैंने बता रखा है कि रेजिस्टेंस के फार्मूले क्या होते हैं। ओके, आइए चलते हैं अब जस्ट इसी के आगे हम चर्चा करेंगे, थोड़ा सा रेजिस्टेंस के बारे में थोड़ा सा और डिस्कशन करेंगे। आइए चलते हैं क्या होता है, ठीक है। ये हम आपको पहले से पढ़ा चुके हैं। देखिए जब मैंने आपको रेजिस्टेंस पढ़ाया हुआ था तो जरा याद कीजिए, जो रेजिस्टेंस के बारे में थोड़ा सा और चर्चा किया जाएगा। देखिए जितने भी पढ़ा रहे हैं सब आपके syllabus से है। रेजिस्टेंस हिंदी में क्या बोलते हैं इसको, हिंदी में इसको बोलते हैं प्रतिरोध। क्या बताए थे प्रतिरोध क्या होता है? जो धारा प्रवाह का विरोध करता है उसको हम प्रतिरोध कहते हैं। मैं बता चुका हूं, मैं उस पर ज्यादा टाइम लॉस नहीं करने वाला हूं। तो जब आपको प्रतिरोध पढ़ा रहा था, मैंने एक फार्मूला लिखा हुआ था। देखिए फार्मूला था R equal to rho into L by A. A आपको पढ़ाया जा चुका है। ओके, रेजिस्टेंस का फार्मूला मैंने बता रखा है, R equal to rho into L by A. हम थोड़ा सा एक चीज आज चर्चा करने वाले हैं। मैंने इसको थोड़ा सा और बताया था कि जो आर होता है is directly proportional to L होता है, मैंने बताया था। फिर आर जो होता है directly proportional to one by A होता है। मैंने फिर दोनों को एक साथ लिया हुआ था, समीकरण नंबर एक और दो को मिला दिया जाए तो R is directly proportional to L by A. और जब मैंने आर इक्वल टू किया हुआ था तो आया था rho into L by A. जहां रो को मैंने क्या कहा था भाई, रो जो होती है इसको या तो देखिए विशिष्ट प्रतिरोध भी कह सकते हैं इसको, या फिर रेजिस्टिविटी, प्रतिरोधकता, ये भी नाम देते हैं। तो मैं ये क्यों बता रहा हूं, थोड़ा सा मैं चर्चा करने वाला हूं इसके बारे में, आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। हम इन दोनों को थोड़ा बाहर लेंगे। यहां पर दो फार्मूले आपको दिख रहे होंगे, इन दोनों को थोड़ा बाहर लिया जाएगा। चलिए हम इसमें कंडीशन लागू करते हैं, जरा कंडीशन ध्यान दीजिएगा। एक कंडीशन नंबर एक हमारे पास है, इन दोनों को थोड़ा बाहर लीजिए और थोड़ा चर्चा करेंगे। जैसे मान लीजिए क्वेश्चन एक ऐसे क्वेश्चन आपको मान लीजिए दे दिया गया है, एक हमारे पास वायर है, एक वायर है, ध्यान दीजिएगा, ये एक वायर है। क्वेश्चन आता है कि एक, ध्यान देना बाबू, एक चालक की, अच्छा वायर भी हो सकता है, एक चालक की जो प्रारंभिक, जो प्रारंभिक लंबाई है वो मान लीजिए कि एल मीटर है, ठीक है, एल मीटर है। फिर क्वेश्चन कह रहा है कि इसके लंबाई को, क्वेश्चन है इसके लंबाई को, इसके लंबाई को मान लीजिए कह दिया कि दो गुना तीन गुना, मान लीजिए क्वेश्चन मान लीजिए तीन गुना दे दिया, तीन गुना बढ़ा दिया गया, तीन गुना बढ़ा दिया गया। ऐसे क्वेश्चन कभी-कभी आ जाता है। एक चालक की प्रारंभिक लंबाई एल मीटर है, एल मीटर है ये बाबू, एम का मतलब मीटर है, एल मीटर है, इसके लंबाई को तीन गुना बढ़ा दिया गया, तो कह रहा है कि नया प्रतिरोध क्या होगा, नया प्रतिरोध क्या होगा, नया प्रतिरोध क्या होगा। जरा ध्यान दीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस पे बहुत लोग कंफ्यूजन में आ जाते हैं, मैं इसको थोड़ा आपको चर्चा करूंगा।
नया प्रतिरोध क्या होगा? ओके, तो सिंपल से आप करेंगे, ऐसे ही क्वेश्चन करेंगे। R is directly proportional to L है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पे R1 कर दूं तो यहाँ पे L1 हो जाएगा, और यहाँ पे मैं R is directly proportional to L तो यहाँ पे R2 कर दूं तो यहाँ पे L2 हो जाएगा। प्रारंभिक प्रतिरोध मान लीजिए R1 है, लंबाई L1 था, उसको बढ़ा दिया गया R2 और L2 हो गया। इसको मान लीजिए समीकरण नंबर एक और समीकरण नंबर दो कर दीजिए। यहां से क्या करिए, समीकरण नंबर एक और डिवाइड बाई समीकरण नंबर कितना कर दीजिए, दो कर दीजिए। क्या आएगा भाई, R1 अब बटा कितना आ जाएगा, R2 equal to L one बटा L2, इतना आ गया। चलिए यहां से जरा R1 की वैल्यू लिखिए। R1 की वैल्यू कितना दिया हुआ है, मान लीजिए आर ओम है, ठीक है, इतना कर सकते हैं डायरेक्ट, आर कुछ भी मान सकते हैं, आर ओम मान लीजिए और डिवाइड बाई इसको R2 मान लीजिए, ठीक है, इक्वल टू कितना आ गया देख लो, L1 का मान एल मीटर और कितना गुना बढ़ा दिया गया है, तीन गुना, तो थ्री एल मीटर। आप चाहे तो आप लिख भी सकते हैं, आर वन को मान लेते हैं कितना ohm, R ohm, R two कितना मान लेते हैं, are to ही मान लेते हैं, अभी इसी को फाइंड करना है हमको। और एल वन कितना दिया हुआ है, एल ओ एल मीटर, और एल टू कितना दिया है बाबू, वो दिया है तीन गुना, मतलब थ्री एल मीटर, इतना मान लीजिए। ओके, अब देखो यहां से आर एल ये पहले का दिया गया था, are to निकालना है तो are to कितना हो जाएगा, यहां से फाइंड कर लेना, R into three L by L, L से एल क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट, मतलब are to कितना गुना हो गया, तीन गुना हो गया। ठीक है, चलो याद रखना है। तो ऐसे मैंने देखो, अगर एग्जाम में मैं आप कहेंगे सर इतना सॉल्व क्यों किए हैं, तो अगर आप देखिए आप बीटी बोर्ड का एग्जाम देने जा रहे हैं और बीटी बोर्ड का जब एग्जाम देने जाएंगे तो उसमें बाबू जब कोई क्वेश्चन पूछेगा ना तो उसको ऐसे डायरेक्टली लिख दोगे तो नंबर नहीं मिलने वाला है। उसको आप लोग ऐसे लिखेंगे ताकि नंबर मिले। अब आप बताओ डायरेक्ट तीन गुना लिख देते तो नंबर मिलता नहीं मिलता। तो ये जेई के एग्जाम के लिए जो है ना डायरेक्टली थ्री गुना याद रखेंगे, लेकिन आप बीटी बोर्ड में जब एग्जाम देने जा रहे हैं तो इसको ऐसे लिखना है ताकि नंबर मिले। अगर कोई न्यूमेरिकल आएगा तो ऐसे सॉल्व करके लिखेंगे, कितना गुना बढ़ेगा, तीन गुना बढ़ेगा। ठीक, एक चालक प्रारंभिक लंबाई इतना था, इसके लंबाई को तीन गुना बढ़ा दिया गया, प्रतिरोध कैसे होगा, तो ऐसे बाबू सॉल्व करके लगाना उसको, सिंपल सा है। R one, L one, R two, L two, कितना गुना प्रतिरोध बढ़ गया इसी को निकालना है। एल वन दिया है L metre, I L two दिया है तीन गुना, तो थ्री एल मीटर, वही मैंने रख दिया है। देखिए एल से एल कट जाएगा, थ्री एल थ्री टाइम्स बचा। ऐसे भी आप याद रखेंगे। देखिए यहां पर थोड़ा सा एक मैं नोट लिख देना चाहता हूं। नोट, जब भी आपको क्वेश्चन आए जेई में जब जाएंगे आप एग्जाम देने के लिए, तो अगर जहां भी क्वेश्चंस आए कि अगर लंबाई को पांच गुना बढ़ा दिया गया, लंबाई को दस गुना बढ़ा दिया गया, तो फार्मूला में देखेंगे। फार्मूला में क्या होता है, R equal to rho into L by A. R जो होता है एल के समानुपाती होता है। इसका मतलब क्या हुआ, जितना लंबाई बढ़ेगा उतना प्रतिरोध बढ़ेगा, चाहे जितना लंबाई घटेगा उसी हिसाब से प्रतिरोध भी घटेगा। तो डायरेक्टली लगा सकते हैं इसको। तो उसी तरह कह रहा है कि यदि लंबाई को तीन गुना बढ़ा दिया गया तो प्रतिरोध कितना गुना बढ़ेगा? तो तीन गुना बढ़ेगा। ओके, तो डायरेक्टली भी आप चाहें तो जेई के एग्जाम जब देने जाएँगे तो इसको याद रखेंगे कितना प्रतिरोध बढ़ता है भाई, तो R2 का जो मान होगा वो n times of R1, मतलब मैंने डायरेक्ट लिख दिया है n, जहाँ आप लिख सकते हैं जहाँ n क्या है, n जो है कितना गुना बढ़ा हुआ है। ओके, n गुना है, इंग्लिश में इसको बोलेंगे हम टाइम्स, कितना टाइम्स बढ़ गया है। तो डायरेक्टली आप क्वेश्चन कर सकते हैं कि अगर किसी वायर की लंबाई को पाँच गुना बढ़ा दिया गया तो प्रतिरोध कितना गुना बढ़ेगा, तो पाँच गुना प्रतिरोध बढ़ जाएगा। दस गुना लंबाई बढ़ गया तो दस गुना प्रतिरोध बढ़ जाएगा। तो आप डायरेक्टली इस चीज को लगाएँगे, ठीक है, याद रखेंगे इस चीज को कि अगर कह रहा लंबाई तीन गुना बढ़ गया तो डायरेक्टली तीन गुना करेंगे, कहा लंबाई तीन, तीन गुना घट गया तो डायरेक्टली तीन गुना घटाएँगे। अब, अब देखिए इसी में थोड़ा इंटरेस्टेड चीज है, मैं आपको इसलिए बता रहा हूं, थोड़ा सा इसमें इंटरेस्टेड चीज है, कुछ इंटरेस्ट देखना है हमको। बच्चों को माइंड में जो थोड़ा पढ़े लिखे होंगे वो कहें सर जी क्या बता दिए, बाबू हम थोड़ा आपको सही बता रहे हैं, अब आपको हम लेके चल रहे हैं सच्चाई में। ओके, देखिए जब आप जेई का एग्जाम देने जाएँगे ना तब आपको पता चलेगा इसमें क्वेश्चंस कैसे आते हैं, लेकिन बीटी बोर्ड का एग्जाम देंगे तो आपको इसको सॉल्व करना पड़ेगा, इस टाइप से सॉल्व करना पड़ेगा। ओके, चलिए थोड़ा सा एक इसी के लिए अलग से क्वेश्चन करते हैं। इसी क्वेश्चन को मैं थोड़ा अलग तरीके से करूँगा। जैसे एक और क्वेश्चन दे दिया, क्वेश्चन दे दिया कि वही वाला जो क्वेश्चन था उसी को मैं कर रहा हूँ। एक चालक या कोई भी ले सकते हैं, एक चालक, एक चालक का जो प्रारंभिक लंबाई है वो मान लेते हैं एल है, ठीक है, प्रारंभिक लंबाई कितना है, एल है। अगर इस क्वेश्चन में यह कह दिया कि यदि तार को खींचकर, ध्यान देना इसमें आ जाएगा, अगर खींचकर, खींचकर या फिर कहता है कभी तान कर, देखना क्वेश्चन चेंज कर देता है बाबू, ये ध्यान देना, लड़के इसी, इसी में कंफ्यूजन में आ जाते हैं, क्वेश्चन कुछ और पूछता है और सॉल्व करके कुछ और आ जाते हैं। ध्यान देना इसमें क्वेश्चन कह रहा है कि यदि प्रारंभिक लंबाई एल मीटर है और उसको खींचकर, तार को खींचकर तीन गुना बढ़ा दिया गया, तार को खींचकर तीन गुना बढ़ा दिया गया, बढ़ा दिया गया, ध्यान देना, तार को खींचकर मैंने तीन गुना बढ़ा दिया है, तो नया प्रतिरोध क्या होगा, तो नया प्रतिरोध क्या होगा।
नया प्रतिरोध क्या होगा? देखना, अगला वाला क्वेश्चन इसमें अंतर है। अगला क्वेश्चन में कहा था कि वायर की लंबाई को तीन गुना बढ़ा दिया गया, लेकिन इसमें क्या कह रहा है, उसको खींच के तीन गुना बढ़ा दिया गया। तो बच्चे क्या होता है कि कंफ्यूजन में क्या करते हैं, उल्टा सीधा चक्कर में जो पढ़ाते हैं कुछ लोग तो उसमें डायरेक्टली कहेंगे ऐसे करो ऐसे करो डायरेक्ट बढ़ जाएगा। बाबू ये सब मत पढ़ना यार, सच्चाई में घूमो, ब्रांच लियो इलेक्ट्रिकल तो थोड़ा इलेक्ट्रिकल के बारे में थोड़ा इंटरनली जानो। अब देखो क्या कह रहा है इस क्वेश्चन में, कह रहा है खींच के तीन गुना बढ़ा दिया गया। अब तुम खुद सोचो, एक बात सोचो, चलिए इसका थोड़ा हम लोग सॉल्यूशन भी देख लेते हैं, क्या होगा इसका सॉल्यूशन। हम इसको सॉल्व करेंगे पूरा, क्या होगा सॉल्यूशन। जैसे मान लीजिए कि हमारे पास कोई वायर है, ऐसे आप देख सकते हैं, ये कोई हमारे पास एक वायर है, इस वायर की लंबाई इतना गुना है और मैंने इसमें दूसरा <laughs> वायर जोड़ दिया तो यार इस, इसकी लंबाई नहीं बढ़ जाएगी अगर सेम इसका एरिया है तो। लेकिन ये कह रहा है इसको खींच के बढ़ाया गया, और जब आप इसको खींचेंगे तो सिंपल सी बात है यार, तुम लोग पुराने जमाने में देखे होंगे किसी भी चीज को, रबड़ को जब खींचते हो तो पतला हो जाता है, मतलब इसकी लंबाई जब बढ़ेगा तो इसकी मोटाई घट जाएगी, ये भी ध्यान देना है। ओके, मतलब हुआ क्या भाई, देखो ध्यान देना इसमें आर इक्वल टू कितना होता है, रो इंटू एल बाई ए। अब देखना क्वेश्चन में ध्यान देना, जब कहे खींच कर बढ़ाया गया है तो लंबाइया को जब खींचोगे तो लंबाई बढ़ेगा तो एरिया घट जाएगा, क्योंकि कोई भी वायर को अगर खींचते हैं तो लंबाई तो बढ़ जाएगा लेकिन इसकी मोटाई क्या हो जाएगी, घट जाएगी। तो जब क्वेश्चन में दे कि खींच कर बढ़ाया गया है तभी आप ये आप सॉल्व करिएगा, नहीं तो आप लोग क्या करते हैं डायरेक्टली सर जी पढ़ा दिए हैं, मैम पढ़ा दिए हैं, अरे एन गुना एन स्क्वायर गुना नहीं। ध्यान दीजिए क्वेश्चन में, अगर कहेगा लंबाई बढ़ गया तो पिछला वाला तरीका, अगर कह रहा है कि खींच कर बढ़ाया गया है तो लंबाई बढ़ेगा और एरिया घटेगा। चलते हैं देखते हैं, प्रारंभिक चलते हैं। सबसे पहले प्रारंभिक चलते हैं, तो प्रारंभिक लंबाई कितनी रहेगी, प्रारंभिक लंबाई कितना मान लिया जाए, एल मीटर मान लिया जाए, दिया भी है शायद, एल मीटर है, ठीक है। अंतिम लंबाई कितनी है, अंतिम लंबाई कितनी है, कितना गुना बढ़ा दिया गया है, तीन गुना, तो थ्री एल हो जाएगा। प्रारंभिक शुरू में उसका एरिया कितना था, क्षेत्रफल, एरिया मान लीजिए ए है, माना ए है, तो एरिया अगर ए था तो उसको जब खींचा जाएगा तो कितना एरिया हो जाएगा, अभी बताए हैं ना, लंबाई बढ़ेगा तो एरिया घट जाएगा, तो एरिया हो जाएगा ए बाई थ्री, लंबाई तीन गुना बढ़ेगा तो एरिया तीन गुना घट जाएगा, ठीक है। तो चलते हैं सॉल्व करते हैं। तो आर वन इजकल टू कितना मान लीजिए, रो इंटू एल अब आई कितना हो जाएगा, ए मान लीजिए। तो यहां से देखा जाए प्रारंभिक हो गया इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान लीजिए। अब सेकंड में क्या हो रहा है, सेकंड देखना are to कितना हो रहा है, रो तो वही रहेगा, मैंने कहा ना मटेरियल जब तक चेंज नहीं करेंगे रो वही रहता है, ठीक है। तो मटेरियल मैंने नहीं चेंज किया है, सिर्फ वायर को खींचा हुआ है। तो यहां पर क्या हो जाएगा, रो लंबाई कितनी हो गई, भाई लंबाई तीन गुना बढ़ाया गया है तो थ्री एल, और एरिया क्या हो गया, तीन गुना घट गया, मतलब ए बाई थ्री, एरिया तीन गुना घट गया, लंबाई तीन गुना बढ़ गया। तो इसको थोड़ा सॉल्व कर लीजिए, तो ये कितना आएगा देख लीजिए, ये हो जाएगा रो, ये थ्री ऊपर चला जाएगा, कितना आएगा थ्री और इंटू थ्री एल था ना, ये पूरा लिख लेते हैं, आई इंटू कितना हो जाएगा थ्री, और डिवाइड बाई कितना हो जाएगा ए, तो ये कितना हो जाएगा भाई, डायरेक्टली नहीं लिखे हुए हैं, are to का मान हो जाएगा rho I into nine L three three nine, ठीक है, और बाई कितना हो जाएगा ए। इक्वेशन नंबर कौन सा मान लीजिए, सेकेंड। अब आपको निकालना क्या है, are to, तो समीकरण नंबर दो अब बटा कर दीजिए समीकरण नंबर एक, कितना आ जाएगा, दो का मान देखिए कितना है, rho into nine L और डिवाइड बाई ए, अब पूरा का divide by rho and twelve by A, ठीक है, I equal to कितना हो जाएगा R two by R one. अब देखो यहां से ये सब कट जाएंगे, सब कट जाएंगे, कितना आ जाएगा are to बटा आर वन का मान नाइन, ठीक है। अब यहां से are to निकाल लो, are to का मान कितना आ जाएगा नाइन आर वन. क्या समझे भाई, कितना गुना बढ़ जाएगा, कितना गुना बढ़ जाएगा, तो आपका नौ गुना बढ़ जाएगा। ध्यान रखिएगा, अगर उसको खींच के बढ़ाया जाएगा तो लंबाई अगर खींच के बढ़ाया जाएगा तीन गुना, तो प्रतिरोध कितना गुना बढ़ जाएगा, नौ गुना बढ़ जाएगा। ये सब क्वेश्चंस आते हैं, जरा ध्यान दीजिएगा। ओके, आइए देखते हैं, अब थोड़ा सा नोट करते हैं, कुछ चीजों को नोट करते हैं, ध्यान दीजिएगा क्या है नोट, इसके बारे में आते हैं। जैसे मान लीजिए नोट, पहला नोट, पहला नोट कि यदि क्वेश्चन में आए कि लंबाई को, यदि लंबाई को n गुना बढ़ा दे, लंबाई को n गुना बढ़ाने पर नया प्रतिरोध कितना हो जाएगा भाई, आर का मान कितना हो जाएगा, चाहे आर, आर डैश मान लो, आर डैश इक्वल टू कितना हो जाएगा एन आर। ओके, प्रारंभिक लंबाई का कितना गुना बढ़ेगा, एन गुना बढ़ेगा। लेकिन यदि कह रहा है, यदि लंबाई को खींचकर, क्वेश्चन में आ गया लंबाई को खींचकर कितना गुना बढ़ा दिया गया, एन गुना बढ़ा दिया गया, बढ़ा चाहे बढ़ाने पर, एन गुना बढ़ाने पर नया प्रतिरोध क्या हो जाएगा, आर डैश का मान एन स्क्वायर आर. तो जो लोग जेई की तैयारी वारी करेंगे वो ध्यान रखेंगे, ऐसे डायरेक्ट लगा सकते हैं। अगर खींच कर बढ़ाया गया तो एन स्क्वायर गुना बढ़ेगा, अगर वही आप लंबाई सिर्फ बढ़ाएंगे तो कितना गुना बढ़ेगा, एन गुना बढ़ेगा। तो जब जेई की तैयारी करेंगे तो उसके लिए याद रखेंगे, अदरवाइज इसको सॉल्व भी कर सकते हैं। कभी कभी आ जाता है जैसे इसमें कि लंबाई को एन गुना बढ़ा दिया गया तो नया प्रतिरोध क्या होगा, तो उसको आप लोग बीटी बोर्ड में सॉल्व करेंगे। सॉल्व कैसे करेंगे आइए वो भी देख लेते हैं। जैसे कह दिया एक प्रतिरोध का, एक वायर का क्वेश्चन है, एक एक प्रतिरोध चाहे वार कुछ भी मान सकते हैं, वही मान लेते हैं। एक चालक के, एक चालक के लंबाई को, एक चालक के लंबाई को खींचकर खींचकर एन गुना एन गुना बढ़ा दिया गया, एन गुना बढ़ा दिया गया, तो नया प्रतिरोध क्या होगा? तो नया प्रतिरोध क्या होगा? नया प्रतिरोध, सॉरी सॉरी नया प्रतिरोध क्या होगा, क्या होगा? तो कभी-कभी क्या होता है कि बीटी बोर्ड में पूछ देता है, तो इसको आप लोग को सॉल्व करना पड़ेगा। कैसे सॉल्व करेंगे याद देखिए, इसको सॉल्व करना पड़ेगा। तो वो कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए माना, माना कि देखिए जैसे सॉल्व कर रहे हैं ना ऐसे सॉल्व करिएगा। एग्जाम में जब भी आपको बीटी बोर्ड में पूछेगा तो जैसे हम कर रहे हैं वैसे करिएगा, अपने आप से डायरेक्ट मत लिख दीजिएगा। देखिए माना कि, माना कि प्रारंभिक लंबाई कितना है, एल है, ओके, कह रहा एन गुना बढ़ा दिया गया, ऐसे लिखना, प्रारंभिक लंबाई इतना। उसी तरह प्रारंभिक क्षेत्रफल, प्रारंभिक क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, प्रारंभिक क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, ए मान लेते हैं, ठीक है। और प्रारंभिक प्रतिरोध कितना मान लेते हैं, प्रारंभिक प्रतिरोध कितना मान लिया जाए, आर मान लिया जाए, ठीक है। तो यहां पर इन तीनों को मिला दिया जाए तो आर कितना हो जाएगा, R equal to rho and twelve by A हो जाएगा। इसको इक्वेशन नंबर कौन सा मान लीजिए, वही सॉल्व करना है जैसे सॉल्व किए थे, वो न्यूमेरिकली वैल्यू था, ये थोड़ा सा एन गुना दे देता है। फिर उसी तरह अंतिम, अंतिम लंबाई कितना हो गया, लंबाई को कितना गुना बढ़ा दिया गया, एन गुना, तो कितना हो जाएगा, एन इंटू एल। फिर उसी तरह अंतिम एरिया कितना हो जाएगा, एरिया क्षेत्रफल, तो देखिए एन गुना लंबाई बढ़ेगा, खींच कर बढ़ाया गया है ना, तो एन गुना एरिया घट जाएगा, मतलब ए बाई एन हो जाएगा। अब उसी तरह अंतिम प्रतिरोध मान लो अपने हिसाब से, अंतिम प्रतिरोध वो मान लो कितना, आर डैश, ठीक है, ऐसे करना है सॉल्व। तो यहां से आर डैश की वैल्यू कितनी आ जाएगी, आर डैश की वैल्यू रो तो वही रहेगा, थ्री एल, सॉरी थ्री नहीं एन माने हो ना इस बार, ये थ्री नहीं रहेगा, क्या रहेगा? एन इंटू एल, और ये कितना हो जाएगा? ए बाई एन। समीकरण नंबर कौन, चलो थोड़ा इसको सॉल्व कर लो। ये चला जाएगा ऊपर, डायरेक्टली लिख सकते हो rho into N square into L, अब आई कितना हो जाएगा? ए। समीकरण नंबर कौन सा हो जाएगा? दो। ओके, अब इसको तुम क्या करोगे? सॉल्व कर लोगे। कैसे सॉल्व करेंगे इसको? तो समीकरण नंबर दो बटा एक कर दो, एक बटा दो कर दो, तुम्हारी मर्जी। तो मैंने कर दिया समीकरण नंबर एक, अब बटा हो जाएगा कितना? समीकरण नंबर दो बटा कितना हो जाएगा? समीकरण नंबर दो हो जाएगा। तो समीकरण नंबर एक आर है और ये कौन सा है? आर डैश है। इसका मान कितना है? रो इंटू एल बाई ए, और ये कितना हो जाएगा? Rho into N square L by A. अब देख लो इसमें से ए रो कट जाएगा, एल ए सब कट जाएँगे, एन स्क्वायर बचेगा कि नहीं बचेगा? अब कितना आ जाएगा यहाँ से? R divide by R dash equal to one by N square, या फिर यहाँ से आर डैश निकाल लो, हमको इसी को फाइंड करना था, तो कितना आ जाएगा? एन स्क्वायर इंटू आर। तो ऐसे आप प्रूव करेंगे, ध्यान रखें जब भी एग्जाम में आएगा बीटी बोर्ड के एग्जाम में, तो ऐसे आप प्रूव करेंगे, ना कि डायरेक्ट लिख देंगे एन स्क्वायर। ओके, तो जब भी बीटी बोर्ड में आएगा तो ऐसे आप इसको प्रूव करिएगा, जैसे मैंने प्रूव कराया है वैसे प्रूव करेंगे, डायरेक्टली कोई लिखेगा नहीं। कई लोगों का ये मामला आता है डायरेक्टली लिख देते हैं। ओके, तो अगर देखिए मैंने आपको दो चीज पढ़ाया, दो चीज क्या पढ़ा दिया भाई मैंने आपको, दो चीज, आर डैश आर डैश क्या पढ़ा दिया कि अगर किसी वायर की लंबाई को बढ़ाया जाता है एन गुना तो उसका प्रतिरोध कितना गुना बढ़ेगा? एन गुना बढ़ेगा, मतलब डायरेक्ट लिख सकते हैं एन इंटू आर। लेकिन अगर उसी क्वेश्चन में दे दिया कि यदि वायर की लंबाई को खींच कर बढ़ाया गया, या फिर ये क्वेश्चन आ गया कि उसको तान के बढ़ाया गया, ठीक है, तो उसके लिए कैसे करेंगे सॉल्व? तो उसके लिए कितना गुना हो जाएगा? एन स्क्वायर आर, मतलब एन गुना नहीं एन स्क्वायर गुना उसका प्रतिरोध बढ़ जाएगा। तो दोनों चीजों के लिए याद रखिएगा, ये जेई के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा और साथ साथ जो बीटी बोर्ड में पढ़ रहे हैं, पॉलिटेक्निक डिप्लोमा में पढ़ रहे हैं, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। अगर बीटी बोर्ड में पूछता है तो आप इसको सॉल्व करेंगे, ऐसे डेरिवेशन करेंगे। ओके, चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। ओके, थोड़ा ध्यान से पढ़िए बाबू, जो भी क्लासेस ले रहे हैं उसके लिए ध्यान से पढ़िएगा। चलिए एक और टॉपिक आता है इसमें, चालकता। क्या आता है बाबू? चालकता। ठीक है, विद्युत चालकता बोलेंगे, इलेक्ट्रिक कंडक्टेंस, या चाहे तो आप इसको चालकता को ये भी कह सकते हैं वैद्युत चालकता, इलेक्ट्रिक कंडक्टेंस या कंडक्ट, एक और आता है जैसे कि प्रतिरोध जो होता है, आप सुने होंगे प्रतिरोध धारा प्रवाह का विरोध करता है। तो चालकता के नाम से ही बहुत से लोगों के माइंड में ये घूमता होगा कि अगर चालकता मतलब अच्छा चालक, सबसे अच्छी चालकता किसकी होती है, ऐसे माइंड में क्वेश्चन आ जाता होगा। तो चालकता हम किसको बोलेंगे, तो सिंपल सा है डिफिनीशन, आप कैसे लिखेंगे, यह प्रतिरोध का उल्टा होता है, यह प्रतिरोध का उल्टा होता है। मतलब अगर प्रतिरोध बढ़ेगा तो चालकता घटेगी, अगर प्रतिरोध घटेगा तो चालकता बढ़ेगी। अगर बीटी बोर्ड में आता है एग्जाम में तो आप इसको ऐसे नहीं लिख देंगे, केवल डिफिनीशन लिख दीजिए चाहे फार्मूला लिख दीजिए हो जाएगा, इसको थोड़ा लिखना पड़ेगा। क्या लिखेंगे, तो चालकता किसको बोलेंगे, तो प्रतिरोध का उल्टा ही चालकता होती है, ठीक है। ऐसे डायरेक्टली सिंपल सा डेफिनेशन लिखेंगे, ज्यादा डीपली नहीं जाना है इसमें, ज्यादा डीपली नहीं, सिंपल सा डेफिनेशन लिखिए। और कैसे ये फाइंड करेंगे जरा आते हैं देखते हैं। जैसे एग्जाम में लिखने के लिए ध्यान रखिएगा आपके पास टर्म्स का होना भी बहुत जरूरी है। जैसे माना, क्या माना भाई, माना कि चालकता क्या होता है, चालकता जो होती है प्रतिरोध का उल्टा होता है। मतलब क्या लिखेंगे, चालकता बराबर वन बटा, क्या लिखेंगे बाबू, वन बटा प्रतिरोध। प्रतिरोध का क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा। थोड़ा आइए इसका थोड़ा फार्मूला डेरिवेशन किया जाए, क्या होगा। जैसे माना कि हमने मान लिया इस वायर की जो यहां से लेकर यहां तक की जो लंबाई है वो एल है, और जो इसका एरिया है ए है, रेजिस्टिविटी रो है, जो पहले मानते थे वो ये भी मान रहे हैं, मैंने कुछ चेंज नहीं किया हुआ है। तो वही माना कि एल क्या है भाई, एल जो है चालक की क्या है, लंबाई है। ये क्या है बताओ, चालक का क्या है, एरिया है, क्षेत्रफल है, और रो क्या है बताओ, चालक की, चाहे चालक का रेजिस्टिविटी, प्रतिरोधकता, चालक की रेजिस्टिविटी, ठीक है। इसका मात्रक बताओ तो क्या होता है, चालक की रेजिस्टिविटी का मात्रक क्या होता है भाई, रो से डिनोट करते हैं, मात्रक क्या होता है, ओम मीटर। ये जेई में पूछा जाता है, चाहे इधर भी पूछ सकते हैं लोग। तो देखिए चालकता क्या होता है, जरा इसके बारे में देखिए, ध्यान दीजिएगा, चालकता क्या होती है। सिंपल सा फार्मूला, वहीं पे चलेंगे हम, सिंपल अभी चलेंगे, बाद में थोड़ा डिस्कशन करेंगे ज्यादा हम। चालकता is equal to कितना होता है, एक बटा प्रतिरोध। बहुत सिंपल है बाबू, ध्यान, ज्यादा ध्यान नहीं देना है, एकदम सिंपल में हम चलेंगे, ज्यादा डीपली नहीं चलेंगे, ठीक है, इतना। अब सिंपल सा चालकता is equal to one by R, चालकता को डिनोट करते हैं जी से, जी is equal to कितना हो जाएगा, वन बाई आर, ओके. और आपको पढ़ा चुके हैं कि are is equal to कितना होता है, are is equal to कितना होता है बाबू, रो इंटू एल बाई कितना होता है, ए।
उसी का मान रख दीजिए यहाँ से, कितना आ जाएगा देख लो, एक बटा आर का मान रो एंड ट्वेल्व बाई कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा। ये तुम्हारा फार्मूला हो जाएगा इसमें, सिंपल सा जो पढ़े हैं पहले से वही चल रहे हैं। अब जी का मान जो होगा, देखो ए ऊपर चला जाएगा तो कितना लिख सकते हैं, A R divide by rho I into कितना हो जाएगा, एल। ओके, थोड़ा इसको और बनाते हैं, जी इक्वल टू, थोड़ा इसको और बनाओ, क्या आया हुआ है, वन बाई रो को अलग कर लो, वन बाई रो को अलग कर लो, और यहां पे कितना हो जाएगा, ए बाई एल। ये हमारा मेन फार्मूला है। थोड़ा इसको और अच्छे से देखते हैं, one by rho, one by rho, जहां, यहां लिखेंगे क्या आप लोग, जहां one by rho equal to हम सिग्मा लिखते हैं, क्या लिखते हैं, सिग्मा। तो यहां जी का मान कितना आ जाएगा, जी का मान आ जाएगा sigma I into A divide by L आ जाएगा। ओके, चलिए जरा इसके बारे में हम थोड़ा सा और चलते हैं। क्या देखो अब यहां पर रजिस्टर का जो गुण होता है उसको रेजिस्टेंस कहते हैं, उसी तरह कंडक्टर का जो गुण होता है उसको कंडक्टेंस कहते हैं, चालकता कहते हैं। R is equal to rho into L by A, यहां रो क्या होता था, यहां रो हम बोलते थे ना विशिष्ट प्रतिरोध, विशिष्ट प्रतिरोध या फिर रेजिस्टिविटी। ओके, रो को हम क्या बोलते थे, रेजिस्टिविटी, प्रतिरोधकता, रेजिस्टिविटी इसका नाम दिए थे। सेम टू सेम वही यहां आ जाइए, यहां पर देखिए G is equal to rho, यहां पर sigma A by L, R is equal to rho into L by A. तो जिस तरह यहां पर उसको रेजिस्टिविटी कहते थे, रेजिस्टेंस की रेजिस्टिविटी, उसी तरह यहां पर कंडक्टर है तो सिग्मा को हम क्या बोलेंगे, सिग्मा को हम बोलेंगे, बताओ जल्दी से, लिख दिए हैं कंडक्टिविटी। ध्यान दीजिएगा, जैसे यहां पर रो जो होता था रेजिस्टिविटी होता था, वैसे यहां पर सिग्मा को क्या कहेंगे, कंडक्टिविटी कहेंगे। या फिर इसको बोलते थे, इसका एक और नाम था विशिष्ट, विशिष्ट प्रतिरोध बोलते थे। ओके, जैसे यहां पर विशिष्ट प्रतिरोध होता है वैसे यहां पर इसको हम बोल सकते हैं क्या, विशिष्ट चालकता, विशिष्ट चालकता। जैसे यहां पर विशिष्ट प्रतिरोध वैसे यहां पर विशिष्ट चालकता। ओके, चलिए जरा इसका मात्रक निकालते हैं। मात्रक क्या आएगा जरा उसके बारे में हम चर्चा करते हैं। आइए देखते हैं मात्रक कैसे निकालेंगे। बहुत सा सिंपल सा डिफिनेशन है यहाँ पर। यहां से पहले मात्रक निकालिए चालकता का। देखो चालकता का मात्रक क्या होगा, G इक्वल टू कितना होता है, वन बाई आर. ध्यान देना बाबू, G equal to कितना होता है, वन बाई आर, तो वन बाई आर, अब तुम यहाँ से मात्रक लिखो तो इसका वन बाई आर का मात्रक क्या होता है? ओ एच यम, ओम। अब वन बाई ओम तो हम मात्रक में क्या कह सकते हैं इसको? इसको मात्रक में हम कह सकते हैं ओम यूनिवर्स या फिर ओम इनवर्स। ये सब याद रखना, ये भी याद रखना है, ये भी याद रखना है। या या हम क्या बोलेंगे भाई, देखो ध्यान से, ओ एच एम, इसको उल्टा लिख दो, एम एच ओ, ये होता है मात्रक। किसका मात्रक होता है भाई? ये होता है चालकता का मात्रक। चालकता का मात्रक क्या होता है? महो होता है। इसको हम बोल सकते हैं महो, ठीक। तो ओम का उल्टा जो होता है महो होता है। तो कभी कभी पूछता है चालकता का मात्रक, तो चालकता is equal to one by R, R का ओम, तो इसको उल्टा महो। याद रखिएगा। एक इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, थोड़ा सा एक इंपॉर्टेंट याद रखना है। क्या इंपॉर्टेंट याद रखना है? कभी कभी इसमें जेई में एक क्वेश्चन आ जाता है। क्या क्वेश्चन आ जाता है? जेई में एक क्वेश्चन पूछता है कि चालकता का मात्रक क्या होता है। तो चालकता का मात्रक सब लड़के तो ये पढ़ के जाते हैं, देखिए सब लड़के तो यही पढ़ के जाते हैं महो ओम इनवर्स, लेकिन कभी कभी जेई में क्वेश्चन पूछ देता है चालकता का मात्रक, तो इसमें ऑप्शन ही नहीं देता है। तो उसमें ऑप्शन क्या देता है? उसमें जो ऑप्शन देता है सीमेंस दे देता है। अब सीमेंस बच्चे कहते हैं तो हम कभी पढ़े ही नहीं है, तो वहां पर आपको पढ़ाया नहीं जाता है। लेकिन जैसे आप जाएंगे कहीं पर तैयारी करने के लिए तो वहां पर आपको ये चीज याद रखना पड़ेगा। तो उसका जो मात्रक होता है सीमेंस होता है, ठीक है, सीमेन बोलते हैं, अच्छा सीमेंस भी बोल सकते हैं, ठीक है। ये कभी कभी जेई में आ जाता है तो याद रखेंगे। चालकता का जो मात्रक होता है सीमेंस भी होता है। अगर आपके एग्जाम में चालकता पूछता है तो चालकता के बारे में सबसे पहले लिखेंगे प्रतिरोध का उल्टा होता है, फिर एल को मान लीजिएगा, ए को रो का मान लीजिएगा, चालकता is equal to one बटा प्रतिरोध, प्रतिरोध का फार्मूला रख दीजिएगा, इसको उल्टा कर दीजिएगा और वन बाई रो को सिग्मा लिख दीजिएगा, फार्मूला बन के तैयार हो जाएगा। मात्रक पूछेगा तो मात्रक आपका वन बटा प्रतिरोध ओम, ओम को उल्टा ओम इनवर्स या ओम इनवर्स या एम एच ओ मतलब महो होता है। लेकिन कभी कभी आगे जब जाएंगे आप जेईई में तो आपका सीमेंस दे देता है, ये नहीं देता है, तो याद रखेंगे इसका मात्रक सीमेंस भी होता है, ठीक है। तो ये हमारा चालकता भी आज खत्म हुआ। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। ओके, देखो बाबू, जो भी हम आप लोगों को पढ़ा रहे हैं उसमें एक चीज आपको ध्यान देना है कि मैं आपको पूरा बताता ही रहूंगा, नोट्स, नोट्स बहुत जरूरी है। फिर लोगों के माइंड में आता है कि नोट्स हम नहीं बनाएंगे फिर भी मेरा काम चल जाएगा, तो यार ठीक है काम चल जाएगा, मैं भी जानता हूँ तुम लोगों का काम चल जाएगा, लेकिन यार पढ़ने का मतलब क्या रह जाएगा। ऐसे तुम पढ़ाई करोगे तुम्हारा नॉलेज भी हो, नॉलेज के साथ साथ तुम्हारा एक राइटिंग का जो होता है ना, कैसे किसी चीज को व्यक्त करते हैं, कैसे लिखते हैं, ये तुम लोगों का स्किल होना बहुत जरूरी होता है। ओके, तो इसलिए मैं आपको नोट्स कह रहा हूँ, और नोट्स से बहुत अच्छी पढ़ाई होती है। एक बार आप नोट्स बना लेंगे ना तो बाद में आपको एक तरीका मिल जाएगा कि ऐसे लिखना है, ऐसे पढ़ना है, और उसी चीज को आप लेकर आगे भी बढ़ते रहेंगे। चलिए थोड़ा अगला टॉपिक चलते हैं।
चलिए ध्यान दीजिए, अब चलते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहेगा, पहले ही से लिख दे रहे हैं हम, very very important, very very important रहेगा ये। एक क्वेश्चन आपको बीटी बोर्ड में बहुत ज्यादा पूछेगा, जितने फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं इस क्वेश्चन को बिना पढ़े नहीं जाएंगे। क्या है क्वेश्चन, क्या पूछता है इसमें? तो सिंपल सा तरीका है, नाम लिखी दिए हैं, ओम्स लॉ, ओम का नियम। क्या भाई? ओम का नियम, ओम का नियम, ओम का नियम। अब देखो, अब आओ तुम लोग को हम दिखाते हैं लड़कों के माइंड में ओम का नियम क्या क्या चलता है। आइए थोड़ा इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। लड़कों के माइंड में ओम का नियम जैसे हम पूछते हैं, जैसे हम पढ़ाते हैं बच्चों को, जैसे हम ऑफलाइन में जैसे पूछते हैं ओम का नियम क्या होता है, बच्चों के माइंड में तुरंत आता है V is directly proportional to I, ओम का नियम है। वोल्टेज बढ़ेगा धारा बढ़ेगी, वोल्टेज घटेगा धारा घटेगी, धारा बढ़ेगी वोल्टेज बढ़ेगा। जी नहीं, ये सब चीजें आप लोग याद नहीं करेंगे, ये सब रटी रटाई चीज है। आप लोग जहां भी किताब देखेंगे उसमें यही दिखेगा V equal to I into R, Ohm का नियम। नहीं, ऐसे याद कोई नहीं रखेगा। ओम का नियम थोड़ा हम सच्चाई में चलते हैं, क्योंकि मैं अभी आपको प्रूव कर दूंगा कुछ ऐसे भी चीजें होती हैं जो आप V equal to I into R से पढ़ लेते हैं, लेकिन होता नहीं है वो चीजें। इसीलिए ओम का नियम जो पढ़ा रहे हैं थोड़ा उसको ध्यान दीजिएगा। ओके, देखिए ओम ने कहा क्या था, पहले चलते हैं। जैसे मान लीजिए कि यहां पर कोई प्रतिरोध है, ये मान लीजिए कोई प्रतिरोध है, ओके, और इसको मैंने किसी बैटरी से जोड़ रखा है, ध्यान दीजिएगा, इसको मैंने किसी बैटरी से जोड़ रखा है, एक पॉजिटिव और एक निगेटिव, और कितने ओम का प्रतिरोध है, आर ओम का। और जो इसके अक्रॉस का जो वोल्टेज हमने दे रखा है वो वी दे रखा है, और जो इसमें करंट फ्लो हो रही है वो कितना फ्लो हो रही है, वो आई फ्लो हो रही है। ओके, थोड़ा पेन चेंज कर लिया जाए, हम्म, थोड़ा ग्रीन ज्यादा कर लेते हैं। ओके, चलिए देखते हैं। जैसे अब देखिए, ध्यान से देखिएगा, यहां वो वोल्टेज मैंने भी दे रखा है, प्रतिरोध आर है और इसमें आई एम्पियर की धारा फ्लो हो रही है। ओके, तो यहां पर पहले उसको मान लेते हैं, मान लीजिए पहले माना कि, माना कि बताओ आर क्या है, तो आर जो है रेजिस्टेंस है। आर क्या है बाबू, तो आर जो है रेजिस्टेंस है। आई क्या है, आई क्या है भाई, फ्लो करंट है, मतलब जो इसमें धारा फ्लो हो रही है वो हमारी करंट कितनी है, आई है। और वी क्या है, वी क्या है भाई इसमें? वी, वी क्या है भाई? आर के अक्रॉस वोल्टेज, आर के अक्रॉस मतलब उसके आर पार का वोल्टेज है, ये ध्यान रखेंगे। आर के अक्रॉस का क्या मान लिया मैंने? वोल्टेज मान रखा है। ओके, अब देखिए ओम ने क्या कहा था, अब पढ़ के क्या कर रट्टा मार लेते हैं, V is equal to I into R, लो भाई लगाओ धड़ाम धड़ाम, तो ऐसा कुछ याद नहीं करना है। ओम ने क्या कहा कि यदि किसी, यदि किसी प्रतिरोध के, यदि किसी प्रतिरोध के, यहां साइड में लिख देते हैं, नहीं नहीं यही लिखिए, यहां ज्यादा आपके लिए सुपर रहेगा। यदि किसी प्रतिरोध के आयतन, यदि किसी प्रतिरोध के आयतन मतलब वॉल्यूम, ताप मतलब टेम्परेचर, ठीक है, और दाब मतलब प्रेशर, यदि इन तीनों को नियत रखा जाए, यदि इन तीनों को क्या रखा जाए, नियत रखा जाए, ध्यान दीजिएगा, ताप, दाब और आयतन यदि किसी प्रतिरोध के नियत रखा जाए, ऐसा क्यों कह रहा है? इसलिए कह रहा है कि ताप अगर बढ़ाएंगे तो प्रतिरोध चेंज कर जाएगा, दाब बढ़ाएंगे तभी भी, आयतन बढ़ाएंगे तभी भी उसका प्रतिरोध चेंज कर जाएगा। तो ओम ने यह कहा था कि यदि किसी प्रतिरोध के ताप, दाब और आयतन को नियत रखा जाए, ध्यान दीजिएगा ऐसे एग्जाम में लिखना भी है, मैं आपको नोट्स दूंगा लेकिन आप लोग भी लिख लीजिएगा। यदि किसी प्रतिरोध के आर पार, चाहे ऐसे लिखे, किसी प्रतिरोध के ताप, दाब और आयतन को नियत रखा जाए तो उसके अक्रॉस का वोल्टेज और प्रवाहित होने वाली धारा का जो अनुपात होता है वह क्या होता है, नियत होता है। याद रखेंगे, ये ओम ने कहा था, ठीक है। और वो जो नियत वैल्यू होती है वही हमारा क्या होता है, जो नियत वैल्यू होती है वही हमारा क्या होता है बाबू, वही हमारा आर होता है, प्रतिरोध होता है। ओम ने यह कहा था, ओम ने कहा था कि V बटा I equal to R नहीं, ऐसे मत लिखिएगा, लिखने का एक तरीका होता है, इसको लिखेंगे कैसे, तो लिखेंगे कैसे भाई, लिखेंगे यदि किसी प्रतिरोध के, यदि किसी प्रतिरोध के ताप, दाब और आयतन को नियत रखा जाए तो उसके अक्रॉस के वोल्टेज और करंट का जो अनुपात होता है वो क्या होगा, नियत होगा। याद रखिएगा, ऐसे लिखना ओम का नियम, ठीक। अब ऐसा मैं क्यों कह रहा हूं, जरा वो भी देख लीजिए। अब देखिए इसी में कुछ लोग उल्टा सीधा पढ़ लेते हैं, क्या पढ़ लेते हैं जरा आइए देख लेते हैं, ये देख लिया जाए कि क्या पढ़ लेते हैं। अब पढ़ने का तरीका देखिए, पढ़ ये लेते हैं कि V is directly proportional to I, V equal to करते हैं तो R into I आता है, V equal to I into R। देखो बाबू ठीक है, ये फार्मूला तो आ जाएगा, मैं भी जानता हूं, लेकिन इंटर बेसिस पे वो सही है, लेकिन जैसे आप आगे बढ़ते रहेंगे थोड़ा सा आप थोड़ा सा डीपली चलिए, उसको सही तरीके से पढ़िए। क्या पढ़ना है कि किसी प्रतिरोध के क्रॉस के वोल्टेज और करंट का जो अनुपात होता है वो क्या होता है, नियत होता है। लेकिन कब नियत रहता है, जब उसके क्रॉस का ताप, दाब और आयतन को नियत रखा जाए। अगर ये चेंज कर जाएंगे तो प्रतिरोध चेंज कर जाएगा, चेंज करेंगे तो प्रतिरोध क्या हो जाएगा? चेंज हो जाएगा। इसलिए थोड़ा ए वाला तरीका ना अपना कर, ए वाला तरीका अप्लाई कीजिए। ओके, अब आप कहेंगे सर जी ऐसा क्यों? तो आइए मैं इसका कुछ आपको एग्जांपल दे दे रहा हूं कि क्या वो सही है कि गलत है। कुछ एग्जांपल दे देते हैं, ठीक है। जैसे ध्यान दीजिएगा, कुछ एग्जाम्पल आप लोग बहुत माइंड में चलते रहते हैं। देखिए यहीं से मैं कुछ आपको चीज बता दे रहा हूं। V equal to कितना है? I into R. थोड़ा इसमें से एक काम करो, तो इसमें एक काम करो, I is directly proportional to one by क्या हो जाएगा? आर हो जाएगा। अब देखो तुम लोग माइंड में यहाँ पे एक क्वेश्चन आएगा, V I is directly proportional to one by कितना हो जाएगा? आर हो जाएगा। सही तो है। अब तुम जानते हो कि रेजिस्टेंस बढ़ाने से धारा घट जाती है, रेजिस्टेंस घटाने से धारा बढ़ जाएगी, ये तो तुम जानते हो, जानते हो कि नहीं जानते हो? लेकिन अब तुम हमको बताओ, सॉरी।